Hey guys welcome back to my channel. तो आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ एक ड्राइंग शीट जो मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया है। As you can see here ये मैंने काफ़ी टाइम बाद परचेस किया है। इसका प्राइस पहले से थोड़ा सा बढ़ गया है, ठीक है। तो पहले इसकी कटिंग कर लेते हैं, फिर मैं आपको इसके बारे में बताऊँगा। मैंने लास्ट टाइम ये 2019 में परचेस किया था, जिसमें इसका प्राइस मुझे पड़ता था 235 और मैंने काफ़ी सारे दो तीन बंडल्स में मैंने पेज लिए थे, तो मेरे पास बहुत सारा पेज पड़ा हुआ था और लॉकडाउन में ज़्यादा ऑर्डर नहीं थे, इसलिए ये 2020 तक चला, यानी आई मीन 21 तक चला। अभी पेपर ख़त्म हुआ तो फाइनली मैंने ऑर्डर किया है और जिसका प्राइस मुझे पड़ा है 399। ओके, तो एज यू कैन सी ये है ए थ्री साइज़ का टू फिफ्टी जी एस एम, यानी कि थोड़ा सा मोटा होता है ये पेपर, ठीक है। ये ब्रुस्टो ब्रांड का है और इस पेपर का नाम है Bristol heavy weight ultra smooth और ये मेड इन इटली है, ठीक है, as you can see here. और ये बहुत ही ज़बरदस्त शीट है, बहुत ही स्मूथ है, इसमें रिज़ल्ट बहुत ही बेहतरीन आता है। मैं आपको एक बार बिल दिखा देता हूँ, ये मुझे कितने का पड़ा था। मैंने दो मंगाया था तो ये सेवन नाइन्टी एट का, आई मीन अप्रॉक्स एट हंड्रेड आप बोल सकते हो, यानी कि चौबीस पेज का मुझे आठ सौ रुपये पड़ा है। यहाँ पे एक बंडल पे, मतलब एक पैकेट में हमको टेन प्लस टू यानी कि बारह शीट मिलते हैं। ओके, एंड मैं आपको पेपर खोल के दिखाता हूँ। एज यू कैन सी ये काफ़ी स्मूथ है, शायद कैमरे में ठीक से नहीं दिख रहा होगा। मैं आपको एक बार एग्जांपल के तौर पे मैंने जो पुराने पेपर में ड्राइंग बनाया था वो आपको दिखा देता हूँ। ये मेरा पुराना वर्क है 2019 का, जिसमें मैंने एक पोर्ट्रेट बनाया था। आप देख सकते हो ये कितना स्मूथ है, इसमें वो दाने दाने जैसे जो टेक्सचर आता है वो सब नहीं है, बहुत ही स्मूथ बना हुआ है। मैं थोड़ा पास से दिखाता हूँ आपको, ये देखो बहुत ही फाइन वर्क आता है, यानी कि आप दूर से देखो या पास से आपको ये स्मूथ ही दिखेगा, ठीक है। इसमें ज़्यादा टेक्सचर ही नहीं होता। आ, मेरे पास एक कार्ट्रिज शीट है, मैंने उसमें भी 2019 में एक वर्क किया था, मैं आपको वो दिखाता हूँ। इसमें काफ़ी रफ़ आपको टेक्सचर पेपर में भी दिखेगा और स्केच के ऊपर भी दिखेगा, जैसा कि आप देख सकते हो। फेस पे, स्किन पे, इवन ये बैकग्राउंड पे देखो, ये जो दिख रहा है ना, इस टाइप की चीज़ें ये विजिबल रहती है। बट इसमें बेनिफिट ये है कि जब आप इसको दूर से देखते हो ना तो ये बहुत ही प्यारा दिखता है, दूर से स्केच का लुक बहुत अच्छा आता है, तो ये डिफरेंस है। और ये वाला पेपर थोड़ा सा कॉस्टली नहीं बोलेंगे कार्ट्रिज शीट को, बट ये जो ब्रिस्टल का पेपर है ये थोड़ा सा कॉस्टली आता है और इसको मैं हमेशा कमीशन वर्क के टाइम ही यूज़ करता हूँ, ऐसे ही प्रैक्टिस के लिए मैं नहीं करता। मैंने स्टार्टिंग में सिर्फ एक बार ट्राई किया था कि इसका रिज़ल्ट देखने के लिए, रिज़ल्ट मेरे को बहुत अच्छा लगा था, इसलिए मैं अपने सारे कमीशन वर्क इसी पेपर में ही करता हूँ। और ये ए थ्री साइज़ का पेपर है, तो इस टाइप से आप आधा काट के भी इसको ए फोर बना सकते हो, आपको ए फोर लेने की ज़रूरत नहीं है। And yeah this is it. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और हेल्पफुल लगा होगा।
डिस्क्रिप्शन में मैंने पेपर का लिंक डाल दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं और चाहें तो परचेस कर सकते हैं।